आप सांसद Sanjay Singh की गिरफ्तारी के बाद Kejriwal की मुश्किलें बढ़ गई है और अब Kejriwal पर शिकंजा कसने को लेकर भी चर्चा तेज हो गई है कि अब Kejriwal का भी नंबर आने वाला है। दरअसल राजनीति में तो ये बात आम है कि लोगों की कथनी और करनी में जमीन आसमान का अंतर होता है। जो पार्टी 2012 में राजनीति में कदम रखती है और हल्ला करती है कि हमें वोट दीजिए, हम पूरी राजनीति बदल देंगे, लेकिन Kejriwal साहब ने राजनीति में आते ही लोगों को दिखा दिया कि कथनी और करनी में फर्क करना किसे कहते हैं। Kejriwal साहब ने लोगों को दिखा दिया कि Kejriwal ने जिस तरह से गुर्बत का गहना पहना, जिस तरह से उन्होंने उन लोगों के साथ ही हाथ मिला लिया जिसे वो भ्रष्ट कहा करते थे, Kejriwal साहब ने उसी दिन राजनीतिक विचारों और सुचिता को तिलांजलि दे दी थी। आपके कई नेता शराब घोटाले की जद में आ गए हैं और अब नया नाम आप नेता Sanjay Singh का है। सिसोदिया के बाद अब वो भी गिरफ्तार हो चुके हैं। जैसे ही जांच एजेंसी ने धावा बोला, BJP भी आप पर हमलावर हो गई। वहीं Sanjay Singh की गिरफ्तारी के बाद Kejriwal की भी बौखलाहट बढ़ गई है। कैसे बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में, और कैसे अब ED Kejriwal पर शिकंजा कस सकती है, इसको लेकर BJP क्या खुलासा कर रही है, बताते हैं आपको सब कुछ इस रिपोर्ट में। दरअसल Sanjay Singh की गिरफ्तारी के बाद आप नेताओं की नींद उड़ गई है। Sanjay Singh की गिरफ्तारी पर Kejriwal ने एक्स पर पोस्ट कर लिखा है कि Sanjay Singh की गिरफ्तारी बिल्कुल गैर कानूनी है, ये Modi जी की बौखलाहट दर्शाता है। चुनाव तक ये कई और विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार करेंगे। वहीं BJP ने इस मुद्दे पर आपको घेरते हुए कहा है कि इस शराब घोटाले को दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की देखरेख में किया गया है। सरकारी गवाह बने Dinesh Arora ने भी इस बात को कबूल किया है। मुख्यमंत्री आवास पर वसूली की जाती थी। Sanjay Singh की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली BJP के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा है कि आज Sanjay Singh की गिरफ्तारी से एक बात सच हो गई कि सच्चाई छुप नहीं सकती, सच्चाई सामने आती है। Sanjay Singh के बाद Arvind Kejriwal, अब देखिए होता क्या है। वहीं BJP प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि शराब घोटाले को लेकर जनता जान चुकी है कि इसे Arvind Kejriwal की निगरानी में अंजाम दिया गया है। आरोपी Dinesh Arora ने कबूल किया है कि दिल्ली के सीएम आवास पर बैठकें होती थी। उन्होंने कहा कि Arvind Kejriwal के इशारे पर ही Sanjay Singh द्वारा पार्टी कोष में 32 लाख रुपए देने की बात कही गई। सीएम आवास पर बैठकर एक सांसद के 32 लाख रुपए के रिश्वत को चेक से लेने की बात है। गौरव भाटिया ने कहा कि Arvind Kejriwal के कहने पर एक सांसद वसूली कर रहा है, ये बेहद ही चिंताजनक बात है। चिंता वाली बात यह है कि खुद को ये लोग आम आदमी बताते हैं। उन्होंने मनीष सिसोदिया और Sanjay Singh को Kejriwal का दायां और बायां हाथ बताया। गौरव भाटिया ने कहा कि जैसे जैसे कड़ियां जुड़ती जा रही है, वैसे वैसे Arvind Kejriwal के पास हथकड़ी आती जा रही है। Kejriwal के इशारे पर ही दिल्ली में शराब घोटाला हुआ है। कानून से ऊपर कोई नहीं है, चाहे वो कितने भी बड़े पद पर क्यों न बैठा हो। तो देखा आपने कैसे BJP ये कह रही है कि अब बारी Kejriwal की है और Kejriwal के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि कानून से ऊपर कोई भी नहीं है, चाहे वो कितने भी बड़े पद पर क्यों न बैठा हो। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।